So hello traders and welcome to the new video. So friends, आज की वीडियो में हम लोग मंडे 11 अप्रैल के लिए पांच बहुत ही बढ़िया स्टॉक्स देखने वाले हैं। साथ में हम लोग ये भी देखेंगे कि कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं जो आपको आने वाले वीक में ध्यान देना ही पड़ेगा एंड ओवरऑल मार्केट कैसे मूव कर सकता है आने वाले वीक में, इसका भी हम लोग एक बहुत अच्छा आइडिया लेने वाले हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड अगर आपने बेल आइकन को प्रेस नहीं किया है तो उसको भी प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। सो फ्रेंड्स, हम लोग क्या करते हैं ना कि एक इंपॉर्टेंट सर्कुलर है मनी कंट्रोल के द्वारा, उसको देख लेते हैं। तो अगर आप देखें तो यहाँ पे दिखा रहा है ten key factors that will keep traders busy next week. तो अगर आप देखें तो कॉर्पोरेट अर्निंग्स हैं। सो हमें इसमें क्या देखना है कि बस जो टीसीएस है, इंडिया की सबसे लार्जेस्ट IT company, उसका रिजल्ट आने वाला है 11 अप्रैल को क्वार्टरली अर्निंग्स का। एंड साथ में अप्रैल थर्टीन्थ को आएगा HDFC bank and ICICI Prudential का। इसके अलावा हमें कुछ नहीं देखना है। दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट इवेंट है that will be Ukraine Russia का जो टेंशन चल रहा है, उसको हम लोग देखते हैं कि उसके बीच में क्या आने वाले वीक में हम लोग को अपडेट्स देखने को मिलती हैं। अब तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है टेक्निकल व्यू का कि निफ्टी फिफ्टी में क्या टेक्निकल व्यू है। तो अगर आप देखें तो पिछले वीक में हम लोग को ह्यूज गैप अप ओपनिंग देखने को मिली। उसके बाद क्या हुआ, एक रेजिस्टेंस का हॉट लिया, लगातार डाउन साइड की रैली देखने को मिली। बट फ्राइडे को क्या हुआ है, एक बहुत ही बढ़िया बुलिश मोमेंटम के साथ क्लोजिंग हुआ था। ओके, अब देखिए आने वाला वीक पूरा सेंटिमेंट पे ट्रेड करने वाला है। अगर इस रेंज को ब्रेकआउट करता है, ओके, पॉजिटिव सेंटिमेंट के साथ, तो हम लोगों को बहुत आसानी तरीके से 18,100 के लेवल टच होते हुए दोबारा दिख जाएंगे। बट वहीं पे अगर इस लेवल को सस्टेन नहीं कर पाता है, यहाँ से अगर आपको डाउन साइड की रैली देखने को मिलती है, तो हम लोगों को एक से दो दिनों में ही 17,500 के लेवल टच होते हुए दिख जाएंगे। सो मंडे का जो Trading सेशन है that will be most and most important. अब अगर हम लोग देखें बैंक निफ्टी की मूवमेंट, तो बैंक निफ्टी भी पिछले वीक के पहले दिन बहुत बढ़िया गैप अप हुआ। बट अगर आप देखो तो यहाँ पे भी एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का फॉर्मेशन था, उसके बाद लगातार डाउन साइड की रैली देखने को मिली है और पिछले तीन दिन में अगर आप देखो तो एक रेंज में ट्रेड कर रहा है। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, अगर हम लोग 15 मिनट के टाइम फ्रेम में जाते हैं सो आप देखोगे कि एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रेंज है। अगर आप देखें तो इसको अगर हम लोग मार्क कर लेते हैं तो इसी के बीच में बैंक निफ्टी ट्रेड कर रहा है। अब देखिए हम लोग को बैंक निफ्टी में कैसे मंडे को अप्रोच करना है, आपको मैं डिटेल में समझा रहा हूँ। अगर इस रेंज का ब्रेकआउट करता है अबव 38,000, अबव 38,000 के लेवल को, तो आपको बहुत आसानी तरीके से 38,300 के लेवल टच होते हुए दिख जाएंगे मंडे के Trading सेशन में। और दूसरा क्या होता है, अगर इसको टच करेगा और यहाँ से अगर डाउन साइड की रैली देखने को मिलती है तो आप यहाँ पे पी बाइंग कर सकते हो। बस वेट कीजिएगा 10 मिनट का, 10 मिनट इसको टच करे, इसको रिस्पेक्ट दिखाए, फिर अगर डाउन साइड की मूवमेंट देखने को मिलती है तो अगर आप चाहो तो यहाँ पे कहीं पी बाइंग करके अराउंड 37,900 के पास आप टारगेट रख सकते हो लगभग 37,600 से 37,500 तक। तीसरी सिचुएशन क्या होती है, अगर बैंक निफ्टी गैप डाउन होता है अराउंड 37,600 के पास वेट कीजिए, उसको नीचे का लेवल टच करने दीजिए अराउंड 37,400 का। इसको जैसे टच करेगा आप यहाँ पे कहीं छोटा सा स्विंग लो पे स्टॉप लॉस लगा के पहला टारगेट आप रख सकते हो लगभग 37,700 से 37,800 के बीच में। सो गाइस, हम लोग का पहला स्टॉक रहेगा डीएलएफ। अगर आप देखोगे तो इसमें बहुत ही बढ़िया अपसाइड की रैली लगातार देखने को मिल रही थी। उसके बाद क्या हुआ, एक रेंज में ट्रेड कर रहा था। आप देखोगे अगर तो मोर ऑफ एक डिसेंडिंग ट्रायंगुलर पैटर्न का फॉर्मेशन है। मैक्सिमम चांस है कि अगर इसको ब्रेक डाउन करता है तो केवल हम लोग शॉर्ट सेलिंग का ही सोचेंगे, बिकॉज डिसेंडिंग ट्रायंगुलर पैटर्न में केवल शॉर्ट सेल का सोचना चाहिए। अब देखिए फ्रेंड्स, पैटर्न के साथ मैं आपको रीज़न बताता हूँ जिससे कि आप साइकोलॉजी भी समझो कि यार ट्रेड लेने का रीज़न क्या है। बहुत लोग क्या करते हैं कि बस सर आपने शेयर अपलोड नहीं किया, जी मैं अपलोड करूँगा, बट आप सीखने पे फोकस करो, क्या आप साइकोलॉजी उसके पीछे है ना। एनीवेज डीएलएफ को हम लोग केवल शॉर्ट सेल करेंगे बिलो 395, टारगेट्स होंगे हमारे 392 एंड 390, स्टॉप लॉस आपको रखना होगा 397.5 का एक स्विंग हाई। नेक्स्ट स्टॉक रहेगा फ्रेंड्स हम लोग का हिंदुस्तान पेट्रोलियम। अगर आप देखोगे तो एक बहुत ही perfect 1 2 3 4 and 5, 5 time touch कर चुका है। अगर आप लास्ट में देखोगे तो उसने इसका ब्रेकआउट भी दिखाया है इस रेजिस्टेंस का। तो अगर इस ब्रेकआउट को कंटिन्यू करेगा तो हम लोग बाइंग करेंगे 298 के ऊपर। टारगेट्स होंगे हमारे 300 एंड 301, स्टॉप लॉस आपको रखना होगा 296.5 का एक स्विंग लो। अगर इस रेजिस्टेंस का रिस्पेक्ट दिखाता है, बिकॉज एरिया ऑफ इंटरेस्ट है अमंग बायर्स एंड सेलर्स, इस प्राइस रेंज पे या तो बायर्स एक्टिव होंगे या फिर सेलर्स एक्टिव होंगे, जो भी एक्टिव होंगे हम लोग उसके साइड जाने वाले हैं। सो हम लोग शॉर्ट सेल करेंगे 295 के नीचे, टारगेट्स होंगे हमारे 293 एंड 292, स्टॉप लॉस आपको रखना होगा 297 का एक स्विंग हाई। नेक्स्ट स्टॉक रहेगा फ्रेंड्स हम लोग का जस्ट डायल। अगर आप देखोगे तो एक बड़ी अपसाइड की रैली देखने को मिली। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो एक बहुत ही परफेक्ट रेंज में ट्रेड करता जा रहा है, नैरो रेंज बन चुकी है और इसको भी हम लोग डिसेंडिंग ट्रायंगुलर पैटर्न बोलते हैं। सो जस्ट डायल में हम लोग केवल शॉर्ट सेल करेंगे 790 के नीचे। अगर इस लेवल को ब्रेक कर गया ना तो बहुत बड़े प्रॉफिट्स आप कैप्चर कर सकते हो। टारगेट्स होंगे हमारे 785 एंड 783, स्टॉप लॉस आपको रखना होगा 794 का एक स्विंग हाई। नेक्स्ट स्टॉक रहेगा फ्रेंड्स हम लोग का इंडसइंड बैंक। अगर आप देखेंगे तो परफेक्ट ट्रेंड लाइन है 1 2 3 एंड 4, 4 टाइम टच कर चुका है। अगर इस ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट करके अपसाइड मूवमेंट दिखाता है, सो हम लोग इंडसइंड बैंक को बाइंग करेंगे 992 के ऊपर। टारगेट्स होंगे हमारे 997 एंड 999, स्टॉप लॉस आपको रखना होगा 988 का एक स्विंग लो। वहीं पे अगर इस ट्रेंड लाइन का रिस्पेक्ट दिखाएगा और अगर रेजिस्टेंस का होल्ड लेके डाउन साइड की मूवमेंट दिखाता है तो हम लोग शॉर्ट सेल करेंगे बिलो 984।
यहाँ पे भी आप बड़े प्रॉफिट्स कैप्चर कर सकते हो। 978 एंड 976 हमारे टारगेट्स होंगे, स्टॉप लॉस आपको रखना होगा 989 का एक swing high. And fifth and last stock रहने वाला है हम लोग का महिंद्रा एंड महिंद्रा फाइनेंस। अगर आप देखें तो one two three and fourth time यहाँ पे परफेक्ट ब्रेकआउट देखने को मिलता है। अब ये स्टॉक आप स्विंग Trading के लिए भी रख सकते हो। अगर इस ट्रेंड को मतलब प्रीवियस Trading सेशन की हाई को ब्रेक करता है अराउंड 175.5 का, तो आप टारगेट रख सकते हो स्विंग Trading के लिए लगभग 185 एंड 195 के करीब। वहीं पे इंट्राडे में जैसे ही हाई ब्रेक करेगा हम लोग बाइंग करेंगे केवल। सो हम लोग एम एन एम फाइनेंस में फ्रेंड्स बाइंग करेंगे 175.5 के ऊपर। टारगेट्स होंगे हमारे 177 एंड 178, स्टॉप लॉस आपको रखना होगा 174 का एक स्विंग लो। साथ में फ्रेंड्स अगर आपको ओवरऑल मार्केट के स्ट्रक्चर का आइडिया जानना है तो एक वेबसाइट है I four options dot com, definitely video के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। यहाँ से आप ओवरऑल मार्केट के स्ट्रक्चर का आइडिया ले सकते हो। अगर मैं यहाँ पे मार्केट में जाके मार्केट मैप पे क्लिक करता हूँ तो आप देखोगे कि यहाँ पे सभी चीज़ें आपको डिटेल मिल जाएंगी कि निफ्टी फिफ्टी के सभी स्टॉक्स में क्या मूवमेंट है, निफ्टी फिफ्टी में क्या मूवमेंट है, क्या हाई था, क्या ओपन था, क्या क्लोज था, कितने शेयर एडवांस थे, कितने डिक्लाइन थे, और भी बहुत सारे यहाँ पे फीचर्स हैं जो मैं आपको आने वाले वीडियोज़ में एक एक पार्ट करके समझा दूंगा। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि इस वेबसाइट पे जो डाटा होता है वो रिफ्रेश बहुत जल्दी होता है इन कंपेरिजन टू एन एस सी के। ओके, वहाँ पे थोड़ा सा डिले रहता है, तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी। सो चलिए फ्रेंड्स हम लोग स्टॉक्स देख लेते हैं जो हम लोगों ने ट्रेड करने के लिए प्रीवियस Trading सेशन में सेलेक्ट किए थे। सो फ्रेंड्स हम लोग का पहला स्टॉक था यूनाइटेड स्पिरिट्स। अगर आप देखें तो हमें बाइंग करनी थी 905 के ऊपर, शेयर ने हाई बनाया लगभग 914 के करीब। तो जो भी हमारे दो टारगेट थे बहुत आसानी से यहाँ पे अचीव हुए, 909 एंड 912 के दो टारगेट थे तो दोनों आसानी से अचीव हुए हैं। नेक्स्ट स्टॉक था फ्रेंड्स हम लोग का चोला फाइनेंस। अगर आप देखेंगे तो इसमें हम लोग को एक गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है। ओके, तो गैप अप ओपनिंग होने के बाद हम लोग क्या करेंगे, आप लोग भूल जाते हैं हरदम। गैप अप ओपनिंग होने के बाद हम लोग स्विंग हाई का वेट करेंगे। आपने यहाँ बाइंग किया, स्विंग लो पे आपने स्टॉप लॉस लगाया, थोड़ी देर रुका रहा, आपका अकॉर्डिंगली टारगेट यहाँ पे अचीव हो गया है। जील में हमें गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है तो आपको स्विंग हाई पे बाइंग करना था। अकॉर्डिंगली अगर आप देखेंगे तो 286.8 से शेयर ने हाई बनाया 288.9 के करीब, तो हम लोग का पहला टारगेट आसानी से अचीव हुआ। सेकेंड टारगेट हम लोग का रह गया है। नेक्स्ट स्टॉक था फ्रेंड्स हम लोग का एक्सिस बैंक। तो अगर आप देखेंगे तो उसमें भी हम लोग को एक गैप अप ओपनिंग देखने को मिली। अगर आप यहाँ पे बाइंग करते हैं हम लोग का एक नॉर्मल यहाँ पे स्टॉप लॉस हुआ है। वी हैव टू एक्सेप्ट, एक स्टॉप लॉस को एक्सेप्ट करो दिल से। स्टॉप लॉस एक्सेप्ट अगर आप नहीं करेंगे तो सर आप Trading में प्रॉफिटेबल नहीं बन पाएंगे। वहीं पे अगर आप स्टॉप लॉस एक्सेप्ट करेंगे तो Trading से आप बहुत अच्छा पैसा बनाएंगे। इसीलिए स्टॉप लॉस लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, सही जगह स्टॉप लॉस लगाना। ओके सो फ्रेंड्स हम लोग का नेक्स्ट स्टॉक था सेंचुरी टेक्स्ट। अगर आप देखेंगे तो हमें बाइंग करनी थी 927 के अराउंड।
गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिलती है। अगर आपने यहाँ कहीं बाइंग किया होगा तो हम लोग का यहाँ पे भी एक नॉर्मल स्टॉप लॉस हुआ है। देखिए फ्रेंड्स, अगर स्टॉप लॉस होता है तो मैं आपको फ्रैंकली बताता हूँ, टारगेट होता है तो भी मैं आपको बताता हूँ। ऐसा नहीं कि आपको लगे बस टारगेट ही होते हैं, जी नहीं। अगर मार्केट आपके साइड नहीं जाएगा, स्टॉक्स आपके साइड नहीं जाएंगे तो स्टॉप लॉस भी होंगे और हमें उसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। इसीलिए हम लोग स्टॉप लॉस लगाते हैं वैलिड जगह। साथ में फ्रेंड्स, अगर आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे ना तो वहाँ पे आपको दिख जाएगा हमारे ऑफिशियल ऐप का लिंक। तो अगर आप चाहो तो क्लिक करके इसको डाउनलोड कर सकते हो मोबाइल में। और यहाँ पे डेफिनेटली मैंने बहुत सारे वीडियोस डाल रखे हैं, साथ में मैंने कोर्स भी डाल रखा है, तो आप चाहो तो वहाँ पे जाके एक्सप्लोर कर सकते हो। सो चलिए फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम लोग वीडियो में एम रखते हैं एटलीस्ट 500 लाइक। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा एंड वीडियो को शेयर कीजिएगा। हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं नेक्स्ट Trading सेशन के लिए कुछ बहुत ही बढ़िया स्टॉक के साथ। Till then, thanks for watching this video and bye bye.